बॉट मॉनिंग आज मैं आपको पढाऊंगा जलडल मेथड विच इस अपेस्ट इन या टोल इन बाइब ऊदिकल आरगेनिक चेमेस्टी धर रू कॉश था टो था इसे होता है कॉालिटिटीटिट इसी होता है है एस्टिमेशन आप डिफरेंट एलिमेंट्स इन पर्टिकुलर कंपाउंड आगे निकंपाउंड तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बहुत सारे इसके एस्टिमेशन के यह फार्मुला मैंने आपको बता दिया आज मैं आपको बताऊंगा कि जल्डल मेथट से हम कैसे नाइट्रोजन का estimation करते हैं तो जल्डल process क्या होता है एक जल्डल flask होता है उस flask में हम यह practical करते हैं जो compound यहां दिखाई दे रहा है compound means which contains nitrogen in it this compound means organic compound organic compound हम ले लेंगे which is containing the nitrogen item in it when it reacts with the concentrated sulfuric acid तो बना लिया ammonium sulphate और यह ammonium sulphate एन ने वह के साथ rate करके एन ने टुए सो 4 प्लस एनस 3 प्लस स्टो देगा दिस एनस 3 आप ध्यान से देखेंगे एनस 3 is known as the base levis base तो यह base कितने भी हैप करता है तो इस base will react with the acid again which will form the ammonium sulphate अब ज़रा ध्यान से देखेंगे कि left unused जो sulphuric acid हमने यूज किया था वो sulphuric acid इसको एनस 3 के साथ हो रहा है तो पूरा का पूरा amount इस एनस 3 के साथ नुटलाइज नहीं होगा the left unused sulphuric acid further reacts with the alkali solution जो बचा हुआ sulphuric acid है वो नुटलाइज होता है और sodium sulphate along with the water बनता है तो इस तरह से हमने कहा कि जो sulphuric acid है वो sulphuric acid क्या करेगा तो पार्ट होगा कुछ पार्ट उसका एनस 3 को which is a base नुटलाइज करेगा और remaining amount of that one will be neutralized will neutralize the NaOH solution जिसे हम alkali solution के नाम से जाते हैं और मैंने आपको बताया था कि percentage of अगर nitrogen निकालना है according to the general process तो यह formula होता है बटा 1.4 into N into V upon capital W what is the mean of this percentage of nitrogen 1.4 into normality of the solution and volume of the solution okay so normality and volume the numerical based on the gel dal method जो मैंने आपको भी बताया कि gel dal method say percentage composition कैसे find करेंगे let us see it is a question of NCRT it is very important question a sample of 0.5 gram of fine organic compound was treated according to zeldol's method the ammonia evolved was absorbed in 50 ml of 0.5 m H2SO4 means molart is given the residual acid required 60 ml of 0.5 ml solution of NEOH for neutralization to find the percentage of nitrogen कैसे निकालते हैं इसमें देखे दिया क्या हुआ है कि 0.5 gram organic compound दिया गया है और यह जो NEOH alkaline का amount दिया गया है 60 ml of 0.5 में और जो एसिट दिया है विच इन दा एक्सेस अमाउंट 50 ml of 0.5 एम एस्टो इसके लिए हम यह लिखेंगे सबसे पहले लिखेंगे 50 ml 0.5 M H2SO4 इसको हम क्या कर सकते हैं 50 ml 0.5 M H2SO4 को अगर हम इस molarity को normality में convert करें तो कितनी value होगी हम यहां आपको बता दें कि नार्मल टी अगर यहां देखें नार्मल टी बाई मोलर टी इस इकल टू होता है एन फैक्टर एन हमको निकालना है और मोलर टी इस गिवें 0.5 और इसका एन फैक्टर टू होगा विकाज sulfuric acid is the acid which basis it is 2 तो एन की value क्या हो गई 0.5 into 2 is equal to 1 तो इस तरह से हमने देखा कि नार्मल टी इसकी 1 हो गई तो this we can say 50 ml N H2SO4 अगर हम इसकी बात करें 60 ml 0.5 तो यहां लिखेंगे वो बेस है इसकी sdt 1 होगी तो इसको फिर इसी फार्मूले से अगर हम चेंज करें नार्मल टी अपान मोलर टी इस गल टू एन नार्मल टी फाइंड करना है मोलर टी वेटा हो गए 0.5 और एन इस इगल टू 1 विगाज एन ने ओएज बेस है इसकी एसी डिटी वन होगी तो एन की जो वैली होगी वो क्या हो गई 0.5 ध्यान देंगे और इस इगल टू 60 ml 0.5 और इसको लिख सकते हैं 30 ml और इसकी नार्मल टी अभी तक 0.5 थी हमने नार्मल में कर दिया तो 30 ml और इस लाइन को देखने के बाद आपने देखा कि इसमें और इसमें इस दा इमांट आप देशिड इस दे अमांट आप दा एलकली तो लिखेंगे इन दोनों में सबसे छोटा है तो लिखेंगे 30 ml और एन ने ओच नूटलाइज इस नूटलाइज इस इस इकल टू कितना होगा 30 ml और एन हट्टी इस सोफोर यह गौर से दिखेंगे जितना वालूम और सेम नार्मिल्टी उतना ही वालूम उतनी ही नार्मिल्टी दोनों एक दूसरे को नूटलाइज करेंगे तो हमारे पास जो सलफ्यूरिक एशिड का एमांट था वो 50 ml था तो लिखेंगे लेके और था अश्टेओ को और विखेंगे ट्यंवज कि दितना फाइब् आशिए दो कर दो विच इज रिक्वाइड वार अमोनिया फॉर्म देखें जो 50 ml एन एस्ट एस्ट फॉर था उस 50 ml में 30 ml एन ने वेज को नियूटलाइज करने में लग गया 30 ml एन ने वेज नूटलाइज थर्टी एमल एन एन ने वेज को नूटलाइज कर दिया जो बचा हुआ अमाउंट है डाइट विल नूटलाइज अमोनिया तो इस इस इकल तो इसको भी हां से हम अटाएंगे आई देखते हैं इसका मतलब हो गया यह जो वैलू आई हो आगया 20 ml एन एच्टी एस्टी एस्टो फोर यह जो एमाउंट है वो अमोनिया के लिए होगा तो अब हम जानते हैं परसेंटेज आप नाइट टोजन इस इगल टू होता वेटा 1.4 इन्टो एन इन्टो वी अपान कैपिटल डबलू तो परसेंटेज निकालेंगे 1.4 नॉर्मल्टी इस गिवन यह न का मतलब हो गया वन यह न्यार्मल सॉलूशन है और वालूम इस इगल टू इवन ट्वेंटी डिवाइड वाइड वाइड वालू की वेल्यू होगे 0.5 की डेसिमल हटा देंगे तो जगा 14 इन्टो 20 इस डिवाइड बाइड वाइड वाइड तो 5 फोर्सा तो इस इगल टू 14 फोर्सा 56 परसेंट इस इस दा परसेंटेज आफ नाइट्रोजन इन गिवन और वर्यनिक कंपाउड तो इस तरह से जेरिशनल मेथब से हम नाइट्रोजन का शुरी मेशन कर सकते हैं कि किस तरह से उस ऑर इस पर हमने देखा कि the percentage of nitrogen is 56% तो इस तरह से हम किसी भी आरगेनी कमपाउंड में nitrogen का estimation कर सकते हैं according to gel-doll process और पिछले वीडियो में ने आपको डिव माज मेधर से बताया था कैसे हम nitrogen का estimation कर सकते हैं thank you so much for watching आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो आपके लिए beneficial हो तो जरूर मेरे चैनल को subscribe करें once again thank you so much